हेलो हाइ फ्रेंड अगेन आप सभीका मैं वैलकम करता हूं हमारे योट्यूप चैनल भी और अब जो हम डिसकस करने वाले हैं बज्चों नुपीर सब्सक्राइम कर уп Convention डिसक्राइब्स करें दूसरी बात यह कूंगा बज्यों अभी आपके पास विल्म भी टाइव नहीं है यह मान के चलो आपकी exam जो है सप्टमबर में होने वाले है तो अभी से जो है जिनकी तैयारी strong है उनको मैं को मदचो अब जो हैं नहीं चीजिए उन्हें की practice करना start करनी जी और प्रैक्टिस कैसे करनी है प्रैक्टिस एक बार पूरा पूर्स जो है रिवाइज कर देना है और पूरा पूर्स रिवाइज कैसे होगा टेस्ट के मादन से या पूरा पूर्स रिवाइज कैसे होगा टेस्ट के मादन से जो है बच्चो वो पूरा पूर्स रिवाइज सालिये हैं और आपका स्लेबस और मैं और किया होगा है आपका पूरा जो अब और किया होगा मेरा आपका स्लेबस करें कारो कि कोशिस करें। और जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ हम 30 student बोलेंगे, यह होंगे only 30 student बोलेंगे, ठीक है, जिसके अंदर अगर मैं बात करूं, topic हम क्या करेंगे, पुरा सेवस्कावर करने के कोशिस करें, इसके अंदर जो हम बच्छो, end तो हम लेके चलेंगे, बच्छो, topic wise, और जो है, तू फुल लेके चलेंगे, full length के, full length की test, ठीक है, 10 तो लेके चलेंगे, topic wise, और दो लेके चलेंगे, बच्छो, full length की test, जो कि क्या है, 1 September से स्टार्ट होगा, और कोशिस करेंगा 20 से लेके 25 दिन के अंदर आपका यह पूरा सिर्वस्कावर करवादे, फीस्स की बच्छो, normal fees रख लेका, देखो बच्छो, और जी जो के 2%, 3%, 10% GST, study जो पर 18% GST, जो सर्गार देखो, और इसके इखलाब बच्छो हमें आवाज उठानी चाहिए, और एक बार भी मैंने आपको याद हो कहा था, कि study with GST, अगर गोल्ड की बाद के गोल्ड पर 3% GST है, ठीक है, जो भी हम उस से बस बता देता, अच्छा दूसरी बात बच्छो, एक सेप्टमबर से होने वाले है, अगर आपका टार्गिड है कि आप test जोईन करना चाहते हो, तो आप जोईन कर सकते हो, उसके लिए रिजिस्ट्रेशन करवा सकते हो, पहले 30 स्टुडेंट के लिए ही ये फीस रखी ग जिसके अंदर हम कितने टेस्ट लेके चलने वाले 15 हमारे टॉपिक वाइस, और 3 हमारे F&T लेके चलने वाले, इसके लिए 15 स्टुडेंट में, प्रसमी 80% GST, जिसके लिए 7 टेस्ट हो चुके है, और अगर आप ये भी जवाइन करते हो, तो इसमें वह भी इंक्लूट रहे जो पहले, जो अभी चलेगी, एक स्टम्बर से, ठीक है, आईए, समझते हैं, इसमें भी टार्गेट वाई है, पूरा कॉर्स हमारा जो है, कवर करने का हम सोचे के, तो अगर हम बात करें बच्छों, एर्स एफेजट, एर्स टेस्ट की है, तो एर्स जो टेस्ट होगा बच कब होगा, 24 अगस्ट को, फिर उसकी बाद, 9 जो टेस्ट होगा, हमारा होगा, 28 अगस्ट को, तो अपी क्या रहेगा, पिड़ी, क्या पिड़ी में, फुर्स लेगाज, ये रहेगा हमारे पास, फिर उसकी बाद, 10 जो टेस्ट होगा, वो हरेगा, 2 सेक्टमबर को, तो पिकी अगर मैं बात कूँ, टेस्ट हमारा रहने वादा है, इसके उपर, रियल का, और रियल में क्या रहेगा बच्छों, इसका, फुर्स लेगाज, ये आप इसकी वजए, तो कि कम टाइम मिला है आ इसमें हम 2 सेक्टमबर को कॉम्प्लेक्स कर लेते फिर से, कॉम्प्लेक्स फुल स्लिबस, और फिर 11 टेस्ट रहेगा मारा 7 सेक्टमबर को, क्या रहेगा इसमें, रियल, और रियल में क्या रहेगा, फुल स्लिबस, 12 टेस्ट में, 12 सेक्टमबर को, क्या रहेगा, लीनियर और लीनियर में क्या रहेगा जो फुल स्लिप्रस और फिर अठारा को रहेगा इसमें क्या करेंगे रियर प्लस लीनियर प्लस कोंप्लेक्स और प्लस में लीनियर और फिर उसके बाद अगर बच्चो दूसरी बात यह है अगर एक्जाम क्या होते है यह करते हैं अगर अगर सप्टमबर के मेड में होते हैं तो फिर क्या करें बच्चो यह जो एक्जाम होंगे इसके बाद इसके बाद 7 सप्टमबर के बाद है तो फिर हम इसके बाद इसको इंक्रीज ना करके एक एक दिन का गैप देंगे जाब आपको होगे सब्सक्राइब इसको चलो ज्यादा इंक्रीज करते हैं हम यह कर लेते हैं दो सेक्टमबर एक सेक्टमबर कर लेते हैं इसको यह मंटेस्ट के चार सेक्टमबर को इसको मिं क्याद जाते कॉंप्लेक्स के बाद है आपको पुल्सलेबस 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 पुल्सलेब लिंडी लस्मी लिंडे करें 14 थर्टीन सेक्टमबर को हम क्या रहते हैं रियल लस्मी लिंडेर और 15 तेस्ट की बाद के थर्टीन सेक्टमबर हो गया उसकी बाद 16 सेक्टमबर को 16 सेक्टमबर को हम लेकिते हैं हमारा यहां रियल लिनियर और कॉम्प्लेक्स प्लस दिंड प्लस नमबर क्यूरी प्लस ने लपी प्लस ने मार को चैप तो आपका टार्गेट भी यह वना चाहिए कि जल्दी से जल्दी जो है आपको सिलेवस को कवर करना है और अच्छे से आपको स्टार्ट करते हैं ठीक है यह चीज नहीं सोचना है सब कैसे होगा क्या होगा क्या होगा क्या है अगर अच्छे से करके चलोगे तो आपको विस्वास दे जाता हूं आपका एक्जाम 101 प्रसंट क्वालिफाई होगा और फिर महीं बच्चों अगर कोई कोई लगता है मेरा डियल वीक है या मुझे कोई लगता सब लीनियर का मेला कोई यह टोपिक है तो आप सेपरेट टोपिक की भी आप लेक्च्छर हमसे ले सकते हो ठीक है यह तो हो गया को इसके बाली और वो स्टूडेंट जिनका टाइलेट क्या रचों आने वाले नेक्स लेकर रहे हो बच्छों तो उसके लिए बच्चों हमकिया तीन कोर्स लेकर आने वादे है ठीक है अर यह तिसलिए इसलिए यह चीज़े लेकर आ रहे है कि वह फिसक के कई शुडेंट के लिए जो है धरी फंजंट पी करना जीए तो उनके लिए हमने अलग लग कॉर्स को तो तीन कोर्स को जो हो थी इसो में हमने डिवाइट कर दिया है जिसका भी नाम रखा अच्छों ने हमने रखा बीसिट एडवांस और बेसिक प्लस्वी एडवांस यह हमने को रखाई है ठीक है वह आपके लिए नेट के लिए भी हेलपफुल रहेंगे गेट के लिए और रहेंट ही चाहते हैं अगर आप क्या करते हैं विच्छों बेसिक कोर्स को जोईन करते हों सब की वैलिडिटी शिक्समंत की रहेंगे बेसिक कोर्स में क्या होगा आपको स्टुडी मेंगिंगेल में लेम यह किसी में होगा पिडिव की कि पलस्मी क्या है भच्छों इसके अंदर जो है पू बर्सिक नोलीज दी जाएगी और is P Dlatego Mobile इसकी साइसर्षा सेसंसर्षे forsk़okus्समे क्का होगी आपको बीसिक न तो इसकी फीस ओनी 15,000 रखी गई है, प्लस्वी 18% जीस की बहुत है, ठीक है, वैले बीटी के वमें बात कुरूँ 6 मैंट, इसमें आपको क्या है, इससे आपकी बेसिक जो नोलेज है, जो आप करके आई हो, BSE, MSE के अंदर, वो बेसिक नोलेज आपके अच्छे से कवर हो जा अब आजाते बचो, Advanced Force में, इसमें क्या होगा बचो, इसमें एक study matter में इसमें भी क्या जाएगा, इसके अंदर भी बचो PDF रहेगी, इसके अंदर क्या जाएगा बचो, इसके अंदर आपको जो है deep knowledge दी जाएगा, इसके अंदर क्या होगा, यहां को बेसिक तरीके से यानि कि अगर हम बात करें, यहां पर every question को तो इसके अंदर क्या होगी ? सिर्फ रिकोड़ेड लेंचर इसके अंदर डाउट लाइव दोनों चीज़ आएगी अच्छा टेस्ट इसमें क्या होगी रिकोडिड प्लस में लाइव लाइव और इसके अंदर इसके जो फीस रखी में रखी होगा और इसके अंदर क्या है आपको एवरी चीज़े को भी बताया जाएगा इसमें जो है इसमें क्या होगे साथे रिकोड़े लेक्चर है कुछ पूस्ट जो है करवाए कुछ ऐसे कोर्शन जो है इसमें आपको बेसिक नॉलीज दी जाएगे इसमें आपको एड़वांस जैनी टीनुलीज दीप लेवल में सिखाज जएगा तीश जी हमारे बेसिक प्लस एड़वांस इसमें क्याहोगा स्टडी मैटिएट बीडियल रहेगा आपको कोरियर रहेए प्लस में रिकोड़िड़ लाइन प्लस में डाउट क्लासीज प्लस इस किस्टी कि इस हुआ हिए जी फीस मंत की है और यह रहेगा बच्छों तुम सेंट इसकी फीस बच्छों इंट इंग में हो फीस इसलिए मुझे यह तो यह हमारा रखेगा और यह सिर्फ अभी वन मन्त के लिए है मतलब यह जो स्ट्रेक्चर है यह वन मन्त के लिए है और हो सकता अब इसलिए बच्छों हमें भी क्या करना होगा इंक्रीज करना होगा जैसा कि मैंगाई के दूर में एवरी चीज़ को इंक्रीज किया गया है उसका इफेक्ट हमारे को हुआ है और यह हमारा इसका फिस्ट रहेगा और पेंड्राइब पोर्स का तुमा आपको बता चुदाओं अभी फ्लारवन नम्त के लिए पैंड्राइब पोर्स का सेम है पैंड्राइब कोर्स में क्या है रचो पैंड्राइब कोर्स के अंदर आपको पैंड्राइब कोर्स के अंदर आपका सेम रहेगा पैंड्राइब कोर्स में आपको क्या क्या रहेगा स्टडी मैं डीले दुर्ष राम आपके पास रिकोर्डिन लेक्ट्र किस राम लाइव ग्लासी चोथा टेस्ट स्रीज ग्लासी और इसमें सबसे अची बात क्या है बच्छो इसमें आपको लाइफ टाइम एकसेस मिलाइए मतलब कि आपको जो वीडियो लेक्ट्र हो वो लाइफ टाइम के लिए होगे और इसकी बीस रखी गई है बच्छो और यह वन मन्त के लिए है उसके बाद इसकी फी में भी इंक्रिमेंट होगा ठीक है तो यह आपका कोर्स का मैंने आपको डिजल बताई है अगर कोई स्टुडेंट न्यू है जहां इंटरनेट की प्रब्लम आते हैं उनके पैंडाई कोर्स बैस्ट है और जिनको अभी जस्ट बीस्ट में है या मस्ट में है तो उनके लिए बेसिक कोर्स को जोईन करना चाहिए 50,000 कोई बड़ी अमांग नहीं है और वहां से वो जो है मैंट की बार में उनको अच्छे से बेसिक नोलीज हो जाएगी और वो श्टुडेंट जिनका टार्गेट से से जो होने वाली क्लास उसको जोईन करना है बच्चों वो जोईन कर सकते हैं आपका मुश्ट वेलकम है ओके आई होब आप सरी अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे थैंक्यू फ्रेंट्स